नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv, मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं प्राइम डिबेट। देश में बढ़ती जनसंख्या लगातार मूलभूत सुविधाओं पर दबाव बढ़ाती जा रही है। वहीं अब राज्य अपने अपने स्तर पर जनसंख्या नियंत्रण कानून लाकर बढ़ती आबादी पर अंकुश लगाने की तैयारी कर रहे हैं। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग ने अपने तैयार मसौदे पर जनता से राय मांगी थी, जिसके चलते 8500 लोगों ने अपनी जो राय दी वो वाकई बढ़ती आबादी पर चिंता जाहिर करती है। लोगों और संगठनों का मानना है कि ये कानून पहले ही लाया जाना चाहिए था। खैर, अब इस कानून को सख्ती से लागू किया जाए, लेकिन इस कानून को लागू करना आसान दिखता नहीं है, उतना ही कठिन भी होता जा रहा है, क्योंकि इस कानून का विरोध भी कई स्तरों पर देखने को मिल रहा है। तो population control पर एक बार फिर से धर्म को लेकर भी उबाल सामने आने लग गया है। इसी पर आज चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश में जनसंख्या कानून को अमली जामा पहनाने की तेजी से तैयारी की जा रही है। इसी के चलते राज्य विधि आयोग ने उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण व कल्याण विधेयक 2021 का प्रारूप तैयार कर उसे अपनी website पर अपलोड किया और उस पर लोगों का सुझाव आमंत्रित किया था। आयोग ने सुझाव देने की समय सीमा 19 जुलाई तय की थी। इस अवधि तक आयोग को करीब 8500 सुझाव मिले हैं। इनमें कई सुझाव एक जैसे हैं। आयोग को भेजे गए सुझावों में कई लोगों ने 2 के स्थान पर अधिकतम 3 बच्चों के लिए कानून बनाए जाने की बात कही है। बहुत से लोगों का यह भी कहना है कि इस कानून को पहले ही लागू कर दिया जाना चाहिए था, इसमें देर हो रही है। बता दें, प्रदेशवासी और विभिन्न संगठन चाहते हैं कि यूपी में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर बन रहा कानून और सख्त हो, उसका दायरा और बड़ा किया जाए। इस बात के गवाह राज्य विधि आयोग को मिले सुझाव हैं। आयोग को भेजे गए करीब 8500 सुझावों में अधिकांश ने 2 से ज्यादा बच्चे पैदा करने वालों को आरक्षण से वंचित किए जाने से लेकर मताधिकार छीनने की सिफारिशें की हैं। बहुत से लोगों ने स्थानीय निकाय चुनाव, नगर निकाय से लेकर पंचायत चुनाव तक के साथ ही एमपी व एमएलए के चुनाव को भी इस कानून के दायरे में लाने की पैरवी की है। हालांकि कई सुझाव ऐसे हैं जिन पर आयोग अपने स्तर से अमल नहीं कर सकता। इसके लिए केंद्र सरकार को कदम उठाने होंगे।
फिलहाल आयोग सुझावों को अलग अलग श्रेणियों में बांटकर उन पर मंथन कर रहा है। विभिन्न पहलुओं को भी गहराई से देखा जा रहा है। आयोग अगस्त माह के दूसरे सप्ताह तक उत्तर प्रदेश जनसंख्यक नियंत्रण स्थिरीकरण व कल्याण विधेयक 2021 का प्रारूप सौंपने की तैयारी में है। बड़ी बात यह है कि जनसंख्या कानून जब से चर्चा में आया है तब से इसके पक्ष और विपक्ष में चर्चाएं शुरू हो गई हैं। एक खास वर्ग इस बिल का जमकर विरोध कर रहा है और इसे सरकार का पक्षपाती कदम बता रहा है। लेकिन बड़ी बात यह भी है कि जिस तरह से जनसंख्या बढ़ती जा रही है उससे मूलभूत चीजों पर लगातार दबाव बढ़ता जा रहा है और इसका असर कोरोना काल में चिकित्सा व्यवस्था पर भी देखने को मिल चुका है। अजय सिन्हा की रिपोर्ट, prime tv.
तो यूपी में दो बच्चे ही अच्छे, इसको लेकर राज्य विधि आयोग ने जनता से सुझाव मांगा था, जो इसमें कई लोगों का सुझाव इस जनसंख्या नियंत्रण कानून के पक्ष में आया है। वहीं इसको लेकर एक बार फिर धर्म संकट भी पैदा होना शुरू हो गया है। लगातार हिंदू मुस्लिम होता आ रहा है। जब भी जनसंख्या कानून की बात होती है तो हिंदू मुस्लिम सबसे पहले उजागर हो जाता है। विपक्ष का सबसे बड़ा आरोप इस वक्त सत्ता पक्ष पर यही लग रहा है कि इसको चुनाव के लिए सामने लेकर आया गया है, जिस तरह से जनसंख्या नियंत्रण कानून। लेकिन जहां बात की जाए, जहां एक और भारत जनसंख्या भारत के लिए एक मजबूती है, एक ताकत ही है, वहीं कहीं ना कहीं जनसंख्या समस्या भी है। तो ताकत और समस्या का ये जो दोनों दायरा है ये कैसे पूर्ण किया जाएगा, क्योंकि लगातार देखने को मिला है कि 130 करोड़ आबादी की जो सरकारें दम भरती थी कि हमारे पास ज्यादा जनसंख्या और इसी के दम पर हमारे वहां निवेश भी अधिक हो रहा है, तो इसके बाद अब जनसंख्या को लेकर ये बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये समस्या भी है, क्योंकि जिस तरह से जीडीपी गिरी है, कोरोना काल में आर्थिक परिस्थितियां आई हैं, वहीं इसको लेकर समस्या भी बताई जा रही है। तो जनसंख्या बड़ी ताकत है या समस्या, ये देखना अहम होगा, क्योंकि हालांकि मानना ये बिल्कुल जरूरी हो जाता है कि जनसंख्या एक बड़ी समस्या और लगातार देखने को भी मिला है कि कहीं ना कहीं जनसंख्या को लेकर ये समस्याएं पैदा हो जाती है कि किस तरह से जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो तमाम लोगों तक पहुंचाई जाए। 2 करोड़ योजनाओं की बात की जाती है या नौकरियों की बात की जाती है, क्या नौकरियां 130 करोड़ की आबादी तक कैसे पहुंचाई जाए? केंद्र की जो नीतियां होती हैं वो पूर्ण तरीके से लोगों तक नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि जनसंख्या काफी हद तक ज्यादा है भारत में। इसी को लेकर जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू किया जा रहा है और उस पर लोगों से राय भी ली जा रही है। वहीं अगर विपक्ष की बात करें तो विपक्ष इस मुद्दे को लेकर उनका साफ कहना है कि जो तमाम मुद्दे हैं उनको भटकाने का काम कर रही है, इसीलिए अब जनसंख्या नियंत्रण कानून की याद आ गई है सरकार को, तो कानून का विरोध भी कई स्तरों पर इसी को लेकर देखने को भी मिल रहा है। तो जनसंख्या नियंत्रण कानून हमेशा से ही लाना आसान नहीं रहा है, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो इसको लेकर अपनी आवाज हमेशा मुखर करने लग जाते हैं। लोगों और संगठनों का मानना है कि ये कानून पहले भी लाया जाना चाहिए था। कुछ चाहते हैं कि इस कानून का लोग स्वागत कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर हम ये भी देखते हैं कि कुछ धर्म के ठेकेदार ऐसे भी हैं जो कमियां ढूंढ लेते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी छवि को चमकाना होता है। उसको लेकर एक बार फिर कमियां ढूंढी जा रही हैं। वहीं साध्वी प्रज्ञा का भी बड़ा बयान सामने आया था। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि खुदा ने दिया है मुंह तो खाने का भी दे देगा। तो इसको लेकर एक बार फिर हिंदू मुस्लिम के जो स्वर हैं वो मुखर होने लग जाते हैं। तो जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर 29 जुलाई तक रिपोर्ट मांगी गई थी, जनता से सुझाव मांगा गया था। राज्य विधि आयोग ने जनता से सुझाव मांगा था, जिसमें 8500 लोग जो हैं इसके पक्ष में आए हैं, जिन्होंने अपनी राय रखी है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ये कानून अच्छा है, इसे लाया जाना चाहिए। वहीं कई लोग इसके खिलाफ भी है, क्योंकि कहीं ना कहीं 2 से अधिक बच्चे होने पर सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, जो सरकारी नौकरियों का लाभ नहीं उठा पाएंगे। वहीं अगर एक बच्चे की नीति पर जो चलेगा उसको कई लाभों के प्रावधान उनको दिए जाएंगे, तो ये भी सुनिश्चित किया जा रहा है। लेकिन इसको लेकर सियासत क्यों गर्मा रही है, क्यों हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म बट गए हैं, इसको लेकर धर्म संकट क्यों पैदा हो गया है, तो क्यों इसको लेकर स्वर मुखर होने लग गए हैं? तो फिलहाल हमारे साथ बीजेपी नेता केसी जैन जी जुड़े हुए हैं, साथ ही साथ कांग्रेस से बबीता शुक्ला जी जुड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले केसी जैन जी, मैं आप पर आना चाहूंगी कि जो ये जनसंख्या कानून की बात हो रही है, ये देश हित है या चुनाव हित है? क्योंकि जैसे ही चुनाव आते हैं वैसे ही लगातार विपक्ष ये कह रहा है कि मुद्दों को भटकाने का काम किया जा रहा है, इसलिए इस कानून को लाने की बात की जा रही है।
देखिए, पहली बात तो ये है कि देश और प्रदेश में कोई ना कोई चुनाव तो कंटिन्यू होते ही है। अभी इसके पहले उपचुनाव हुए, ग्राम पंचायत के चुनाव हुए, इसके पहले वेस्ट बंगाल के चुनाव थे, अन्य प्रदेशों के चुनाव थे। तो इस तरीके से चुनाव को देख करके अगर निर्णय लेंगे तब तो कोई भी ना तो कानून बन पाएगा, ना तो कोई निर्णय हो पाएगा। दूसरी बात यह है कि अगर विपक्ष ये कह रहा है कि आप मुद्दों से भटका रहे हैं, तो आप भटक क्यों रहे? आप क्यों भटक रहे हैं मुद्दों से? आप अपने मुद्दों पे कायम रहिए। अगर एक अच्छा कानून आ रहा है, आप समर्थन कर दीजिए, बात खत्म। आप क्यों भटक रहे हैं? इसका मतलब ये है कि हर एक जो भी बिल आता है, जो भी कानून बनता है, विपक्ष का काम है उस पर राजनीति करना, अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना और साथ ही साथ आड़े हाथों लेते हुए ये कहना कि चुनाव आ गया, चुनाव में आपने ये जो है इसको लिया चुनाव के टाइम पे और आप राजनीति कर रहे हैं। अरे राजनीति तो विपक्ष कर रहा है, अगर एक अच्छा कानून आ रहा है। और दूसरी बात ये कि माननीय yogi adityanath जी ने एक जो इसका एक मसौदा जो तैयार किया, उसमें कहीं पे भी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, पारसी, कहीं पे कोई जाति धर्म विशेष को लेकर के कोई टिप्पणी ही नहीं है। ये तो सबके लिए है, ये हिंदुओं के लिए भी है, मुस्लिमों के लिए भी है, जैनों के लिए भी है, पारसियों के लिए भी है। देखिए, हम जिस स्थिति में गुजर रहे हैं और पिछले लगभग 30 सालों से लगातार इस चीज की मांग हो रही है कि हम जनसंख्या विस्फोट की स्थिति पे हैं, और उसके बाद में पिछले 20 से 30 सालों में जनसंख्या 2 गुनी 3 गुनी हो गई। तो जनसंख्या को नियंत्रण करने के लिए और कहीं ना कहीं आम जनता के अंदर एक मनोभाव ये भी रहता है कि अगर हमारे 10 बच्चे हैं तो 10 लोग कमाई करेंगे, 10 लोगों को नौकरियां मिलेंगी और 10 लोग सरकारी संसाधनों का लाभ उठाएंगे। और ये बात सही भी है कि एक घर में 10-10 कॉलोनियां मिल जाती हैं, 10-10 सरकारी आवास, 10-10 आवास का पैसा मिल जाता है कि आप अपना घर बनाइए। तो और बाकी जिनके 2 बच्चे पता चल रहा है, उनको कोई लाभ नहीं मिल रहा है।
केसी जैन जी, वो तो काबिलियत के हिसाब से सरकारी नौकरी दी जाती है ना, या फिर कि एक परिवार में अगर 10 बच्चे हैं तो क्या आप उन 10 को नौकरियां बांट रहे हैं? ऐसा तो नहीं होता है ना। काबिलियत के आधार पर नौकरी दी जाती है। सरकारी नौकरी पाने के लिए भी तमाम एग्जाम क्रैक करने पड़ते हैं।
नहीं, मैं वो चीज नहीं कह रहा हूँ। देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं कीर्ति जी, देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें केवल और केवल वो सदस्य देखे जाते हैं।
जी,
जैसे अगर राशन कार्ड है घर में, तो राशन कार्ड में तो अगर घर में 10 बच्चे हैं तो 10 को राशन मिलेगा, उसमें 5 kg per unit के हिसाब से है। अगर 10 लोग घर में है तो 50 किलो अनाज आ गया उनके घर में, और जिनके घर में 2 बच्चे हैं उनके घर में 10 किलो अनाज जाएगा, जाहिर सी बात है।
तो ये क्या सिर्फ एक राज्य की जरूरत है केसी जैन जी?
तो देखिए इसी तरीके से
लेकिन ये क्या एक राज्य की सिर्फ जरूरत है जनसंख्या कानून की पूरे देश में इसे लागू करना चाहिए? जरूरत तो यहाँ आ जाती है ना कि पूरे देश में।
नहीं, बिल्कुल देखिए, हाँ देखिए आपकी मांग बहुत अच्छी है, मैं तो स्वागत करता हूं और मैं केंद्र से भी मांग करता हूं, एक आम नागरिक होने के नाते, उत्तर प्रदेश का एक आम नागरिक होने के नाते, केंद्र इस तरीके का मसौदा तैयार करे, इस तरीके का बिल लेकर के आए और जनसंख्या नियंत्रण जिससे कि प्रभावी हो सके। और देखिए इसमें कुछ चीजें प्रावधान किया, ऐसा नहीं कि लोग बच्चे पैदा करना बंद कर देंगे या उनको जेल हो जाएगी या उनको सजा हो जाएगी, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, जो सरकारी संसाधन उनको मुहैया है उसमें कुछ कटौती की गई है। उससे क्या होगा, जो अभी तक आम आदमी के अंदर एक धारणा है कि अगर हमारे घर में 10 बच्चे हैं तो 10 लोगों को सरकारी चाहे नौकरियां हो, चाहे हॉस्पिटल का लाभ हो, चाहे वो आवास का लाभ हो, सरकारी आवास मिलना हो, तो सब तरीके के लाभ हमको मिलेंगे। जो इस तरीके की भावना रखते हैं, इस पे कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इस भावना में कमी आएगी और लोग 2 बच्चे 3 बच्चों को प्रेफरेंस देंगे, 1 बच्चे 2 बच्चों को प्रेफरेंस देंगे।
ठीक है, ठीक,
देखिए, हम आज 23 करोड़ आबादी में पहुंच गए हैं और आप देख रही हैं इस चीज को भी, और आम जनता, जितने आपके दर्शक हैं।
बिल्कुल यही, बिल्कुल केसी जैन जी, जिस 23 करोड़ आबादी की बात आप करते थे, एक टाइम था जब इसी आबादी को लेकर दम भी भरा जाता था कि भारत में इतनी आबादी है तो इतना निवेश हो रहा है, कंपनियां बाहरों से आ रही है। हालांकि मैं इस पर भी आप पर आऊंगी और इस पर भी सवाल उठेंगे, लेकिन पहले मैं बबीता जी पर जाती हूँ। बबीता जी, कोई अच्छा कानून आ रहा है तो इसको लेकर आपत्ति क्यों है? क्यों एक विशेष चीज का चश्मा लगाकर ये देखा जाता है कि नहीं इस पर राजनीति ही हो रही है?
नहीं, मैं तो बिल्कुल ये नहीं कहूँगी, क्योंकि कांग्रेस ने शुरू से, आपने देखा होगा संजय जी के द्वारा ये मुहिम चलाई गई थी नसबंदी की योजना। तो इस मुहिम को लेके कांग्रेस कभी भी ये नहीं कहती है या किसी को पक्ष विपक्ष वालों के खिलाफ बात नहीं करती है। लेकिन हम लोग ये जरूर पूछना चाहते हैं कि आप जो भी कानून लाते हैं उसकी प्लानिंग क्या है आपकी। अभी अगर एक मुस्लिम या एक हिंदू के घर में 4 बच्चे हैं, 4 बच्चों में आप कह रहे हो कि 2 बच्चे होने चाहिए, या very done, we are supporting you, but वो 2 बच्चे जो 4 बच्चे पैदा करने वाले पहले लोग हैं उनके लिए आप प्लानिंग दो ना, कोई गिव the best plan कि वो जो 2-4 बच्चे थे उसमें से 2 बच्चों को सरकारी नौकरी परफेक्टली दी जाएगी। आप एक मोनोफेस्टो जारी कर दीजिए, उसमें राइटिंग कर दीजिए कि आप 2 बच्चे अगर आपके पास हैं तो आपको सरकारी नौकरी 100% दी जाएगी, और राइटिंग में ये आप एक अप्रूवल दे दें, जैसे हर बंदे को ये पता हो कि अगर मैं 2 बच्चा पैदा करता हूं तो मुझे सरकारी फैसिलिटीज सारी मिलेंगी। इसके अन्यथा अगर हम 3 बच्चे 4 बच्चे हैं हमारे तो उनको नहीं मिलेंगी। नेक्स्ट जो भी जनरेशन आ रही है, यंगस्टर्स जो भी आ रहे हैं, उनके लिए ये सिस्टम लागू किया जाए। ऐसे नहीं होता कि आप अचानक कहते कि उत्तर प्रदेश में हम आप 2 ही बच्चे पैदा करेंगे, 4 नहीं पैदा करेंगे। जो पुराने लोग हैं हमारे या जो पहले बच्चे ज्यादा पैदा करते हैं उनकी बात की जाए कि उन 4 बच्चों के लिए 2 बच्चों को आप उठा लीजिए, 2 बच्चों को जो गवर्नमेंट के मैनिफेस्टो है उसमें डाल दीजिए, उनको सरकारी सुविधाएं दे दीजिए, उसके बाद जो 2 बचते हैं उनको मत दीजिए। जैसे उसको उनको इस बात का एहसास होना चाहिए कि मेरे पास 4 बच्चे थे इसलिए ये दो बच्चों को ही सुविधाएं मिली हैं। हम लोग इसके खिलाफ नहीं है, लेकिन प्लानिंग क्या है इनकी? प्लानिंग ये हमेशा फेलियर है प्लानिंग में।
लेकिन बबीता जी, 1975 की जो आप बात कर रही नसबंदी की, उसको लेकर फजीहत भी बहुत हुई थी कांग्रेस की।
हाँ, मैं I am no doubting about, हर सरकार जब आती है और नई चीज लेके आती है तो किसी ना किसी को किरकिरी का पात्र बनना पड़ता है। मैं उसे डिनाइट नहीं कर रही हूँ, लेकिन उसे फर्क नहीं पड़ता है। अभी इनको लेके भी आप देखिए, ये जब मैनिफेस्टो लेके आ रहे हैं तो इनके लिए भी 85,000 लोग ओनली एक्सेप्टेड, अदरवाइज उत्तर प्रदेश में कितने लोग हैं?
नहीं, वो तो सुझाव मांग रहे हैं ना, लेकिन बबीता जी वो तो कह रहे हैं कि हमें सुझाव दीजिए आके, हमें बताइए जो कानून हम ला रहे हैं उसमें आपको समस्या हो रही है या नहीं हो रही है।
नहीं, हमें समस्या नहीं हो रही है कानून को लाने में। हम तो इनसे ये कहना चाह रहे हैं कि फैमिली प्लानिंग क्या दे रहे हैं आप? आप विदेशों की नकल कर रहे हैं, आप सिंगापुर की नकल कर रहे हैं। या सिंगापुर में है ये कानून कि 2 बच्चे पैदा होने चाहिए, लेकिन आपको ये बात पता है कि 2 बच्चे जो होते हैं उनको परमानेंट जॉब अलर्ट है, उनको सरकारी सुविधाएं मुहैया है, उनकी एजुकेशन टोटली फ्री है। जब एक एक्सीडेंट सड़क पे हो जाता है, रोड पे, तो तुरंत वहां फैसिलिटी मिलती है।
ऐसा नहीं कि सड़क पे लाश पड़ी हुई है, 3 दिन के बाद लोग एम्बुलेंस वाले आके उठा के ले जाते हैं। फैसिलिटी की बात करें ना, ये प्लानिंग तो दें कि 2 बच्चे पैदा करोगे तो तुमको इस प्लान के अंदर रखा जाएगा। प्लान दें, we are not denying for that.
KC Jain ji, Plan क्यों नहीं दे रहे हैं? उनका तो साफ कहना है कि अगर आप कोई जनसंख्या नियंत्रण कानून ला रहे हैं तो स्वागत है उसका, लेकिन उसकी फुल प्रूफ प्लानिंग तो होनी चाहिए, लोगों के अंदर भ्रम ना पैदा हो।
देखिए
जी,
कीर्ति जी, कविता जी ने जो सवाल खड़े किए, वास्तव में ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, अगर मगर तो, if but, ये सारी चीजें लगा करके कहीं ना कहीं कांग्रेस जो अभी तक तुष्टिकरण की राजनीति करती आई और सुश्री इंदिरा गांधी जी ने जो एक अभियान चलाया था कि जो उन्होंने नसबंदी का अभियान चलाया था, उसका उनको एक राजनीतिक रूप से उसके दुष्परिणाम भी उनको भोगने पड़े, इसीलिए कांग्रेस पीछे हट गई। लेकिन इंदिरा गांधी जी का जो प्लान था, मैं तो उसकी तारीफ करता हूँ, एक अच्छा काम उन्होंने शुरू किया था। लेकिन कहीं कहीं पे जो जबरन लोगों को नसबंदी कर दी गई, जिनके एक भी बच्चे नहीं थे उनकी नसबंदी कर दी गई, इसलिए इनको विरोध का सामना करना पड़ा। तो देखिए, आपका काम अगर बगैर प्लानिंग के रहा तो इसका मतलब
जबरन कहा केसी जैन जी, उन्होंने तो पूरे कानून के साथ वो तो प्रावधान भी लाए थे कि 80,000 रुपए दिए जाएंगे युवक को, 1 लाख रुपए अगर लड़की होगी तो उसे दिए जाएंगे उनके परिवार में, वो तो पूरा लेके आए थे, जबरदस्ती कैसे?
बिल्कुल प्लानिंग के साथ आए थे सर।
नहीं, मैं देखिए मैं वही चीज बता रहा हूँ कि अगर आपको
क्या घर सर, आपके घर से पब्लिक को उठा उठा के नसबंदी थोड़ी कर रही थी कांग्रेस सर, कैसी बात कर रहे हैं आप?
नहीं देखिए, अगर जबरन नसबंदी के वजह से कांग्रेस को कहीं ना कहीं उसका दुष्परिणाम भोगना पड़ा, उसका कारण था कि प्लानिंग ठीक से नहीं थी। और अगर यही चीजें प्लानिंग के साथ, और एक चीज है कि देखिए, तब के समय में अब के समय में जनता के बीच में जागरूकता भी है और जो पढ़ाई लिखाई का स्तर है, जो लिटरेसी रेट है वो भी बढ़ा हुआ है, पहले से काफी बढ़ा है लिटरेसी रेट। तो अगर इन सारी चीजों की तुलना की जाए और लोग आज स्वयं भी जागरूक हैं, लेकिन क्या है कि जो लोग जिनके 10 बच्चे हैं, जिनके 12 एक एक दर्जन बच्चे हैं, वो लोग समाज के विकास में अगर योगदान की बात आती है और सरकारी संसाधनों को लाभ लेने की बात आती है तो वो सरकारी संसाधन सबसे ज्यादा ले रहे हैं। लेकिन जिन्होंने जनसंख्या विस्तार में रोक लगाई, जिन्होंने जनसंख्या नियंत्रण में सहयोग किया, जिनके एक बच्चे दो बच्चे हैं, उनको सरकारी लाभ कोई नहीं मिल पा रहा है। इसका कारण क्या है?
तो यही तो केसी जैन जी, सवाल यही है ना।
इसका कारण यही है कि अनियंत्रण, और इसी कारण को समाप्त करने के लिए, देखिए कीर्ति जी, इसी कारण को समाप्त करने के लिए ये योजना लाई गई है कि सरकारी योजनाओं में उनको लाभ मिलेगा जिनके दो बच्चे हैं।
बिल्कुल केसी जैन जी, मैं आपकी बात जी नहीं, लेकिन सवाल यही है ना कि क्या क्यों सरकार ने ये जरूरत नहीं समझी? केसी जैन जी सुन लीजिए, क्यों सरकार ने फिर जरूरत नहीं समझी कि पूरे देश में एक कानून लाया जाए? महाराष्ट्र में पंचायत और नगर पालिका चुनाव नहीं हो सकते, सांसद विधायक के चुनाव लड़ सकते हैं, वो सरकारी नौकरी उनको मिलेगी, लेकिन वो पंचायत और नगर पालिका चुनाव में नहीं उतर सकते।
देखिए नहीं देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए हम आपको कीर्ति जी देखिए, हम प्रदेश में कीर्ति जी देखिए, हम प्रदेश में हैं, प्रदेश में हमारी सरकार है और ये चूंकि प्रदेश का विषय है, ये जनसंख्या का विषय अलग अलग स्टेटों का विषय है
तो ये एक कानून क्यों नहीं बना दिया जाता है? ये प्रदेश का विषय नहीं है केसी जैन जी, ये पूरे देश
ये पूरे भारतवर्ष
और कई सारे
का विषय है।
का विषय है, पूरे भारतवर्ष का विषय है सर, ये प्रदेश का विषय नहीं है, ये प्रदेश का विषय नहीं है सर।
स्टेटों ने इस तरीके का, कीर्ति जी नहीं, देखिए, कई सारे स्टेट पहले से इस तरीके का कानून ला चुके हैं और उन चीजों का उत्तर प्रदेश सरकार अध्ययन कर रही है और उसी के अनुरूप एक जो है बिल तैयार हो रहा है जिसको सदन में लाने का विचार है और इस पे आम जनता की भी राय मांगी गई, जो पार्टियां हैं उनकी भी राय मांगी गई और जो समितियां हैं, जो संस्थाएं हैं, जो एनजीओ हैं, उनकी भी राय मांगी गई कि इसको किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है, जिससे कि जिन लोगों ने जनसंख्या नियंत्रण में सहयोग किया उनको सरकारी संसाधनों का लाभ कैसे मिले, इस चीज को ध्यान में रखते हुए ये बिल लाया जा रहा है।
जी
और जिन लोगों ने जनसंख्या नियंत्रण में कोई सहयोग नहीं किया बल्कि जनसंख्या को लगातार बढ़ोतरी करते रहे, वो तो लगातार पूरा लाभ पा रहे हैं। तो कम से कम जो लोग नियंत्रण में सहयोग कर रहे हैं उनको कोई लाभ तो मिले, जिससे कि लोग स्वयं जागरूक हों कि हाँ, हम बहुत ज्यादा जनसंख्या नहीं होनी चाहिए, हमारे एक बच्चे दो बच्चे काफी है आज के समय में, तो हम अच्छी एजुकेशन दे सके।
स्वयं जागरूक तब होंगे ना जब एक देश एक कानून लागू होगा। यही तो मैं भी कह रही हूँ केसी जैन जी, यही तो मैं भी कह रही हूँ। जरूरत क्यों नहीं समझी कि एक राष्ट्र एक कानून, इसको भी हम लागू कर दे। बबीता जी आपका क्या कहना है, क्यों हर बार अगर जनसंख्या, ठीक है केसी जैन जी मैं आऊंगी आप पर, ठीक है, इसीलिए मैं पूछ रही हूँ ये चुनाव ही जरूरत है या फिर वाकई जनसंख्या नियंत्रण पे जरूरत है?
नहीं, बिल्कुल देखिए, समय के साथ चीजें आएंगी। कीर्ति जी देखिए, शुरुआत हुई है, एक अच्छी शुरुआत हुई है। और जब प्रदेश में इतना विपक्ष हो हंगामा कर रहा है, केंद्र में क्या करेगा? केंद्र में क्या विपक्ष सहयोग करेगा? केंद्र में विपक्ष सहयोग करेगा?
बिल्कुल मैं वही पूछ रही, बिल्कुल पूछ रही, एक मिनट केसी जैन जी, लेकिन कानून की जहां बात होती है वहां जरूरी ये हो जाता है जानना।
चलिए केंद्र में बिल आएगा, केंद्र में बिल लेकर के आएगा, सदन में विपक्ष सहयोग करेगा? दो बच्चों वाला बिल केंद्र लेकर के आएगा, क्या इसमें विपक्ष सहयोग करेगा? नहीं करेगा।
सर आप जितने भी अच्छे कार्य करेंगे उसमें सब विपक्ष आपका सहयोग करेगा, लेकिन अच्छे कार्य अच्छे हृदय के साथ किए जाएं, दिखावा मात्र नहीं कि जब चुनाव आता है तो आपकी नई नई सारी नीतियां बन के तैयार हो जाती हैं कि आप ये दे रहे हो, आप इस पे वर्कआउट करें।
नहीं, कोई चुनाव से कोई मतलब नहीं है। आप राजनीति कर रहे हैं,
सर मैं कोई राजनीति नहीं कर रही हूँ, मैं बिल्कुल आपको फैक्ट बातें बता रही हूँ।
आप मुस्लिम तुष्टिकरण करना चाहते हैं, आप सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम तुष्टिकरण करना चाहते हैं, मुसलमानों को ये दिखाना चाहते हैं कि हम आपके साथ हैं, आप 10 बच्चे पैदा करिए, 20 बच्चे पैदा करिए, हम आपके साथ हैं, आप ये दिखाना चाहते हैं।
नहीं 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 नहीं, आप गलत बात, बिल्कुल गलत बात आप कर रहे हैं। आपका ये कहना है कि जो हमारे मुस्लिम समाज में 4 बच्चे हैं उनको काट के फेंक दिया जाए, या हिंदू के 4 बच्चे हैं तो 2 को काट के फेंक देंगे?
ये कानून सबके लिए है, ये कानून हिंदू मुस्लिम बांट करके नहीं है, ये कानून सबके लिए है।
गलत बात, गलत बात, गलत बात। आपके चिल्लाने से कुछ नहीं होगा सर, बात वही होगी जो सत्य होगी।
लेकिन आप हितैषी बनना चाहते हैं, आप मुस्लिम तुष्टिकरण करना चाहते हैं, आप दिखाना चाहते हैं कि हम मुसलमानों के साथ हैं, मुसलमान 12-12
आप लोग हमेशा नए नए मैनिफेस्टो लेके आते हो और सब में फेल हो सर, सब में फेल हो।
ठीक है,
आप मुझे रोजगार योजना बताओ ना सर, रोजगार योजना पे बात करो, शिक्षा पे बात करो सर, मोनोफेस्ट लेके आओ, पॉलिसीज लेके आओ।
बच्चे पैदा करता है वो करता है। आप ये दिखाना चाहते हैं।
बच्चों को आपके शहर में जितने गरीब बच्चे हैं, उत्तर प्रदेश की बात कर रही हूं मैं, उत्तर प्रदेश के गरीब बच्चे अगर 40,000 हैं तो 40,000 बच्चों को आप श्योर करो ना कि उनको गुड एजुकेशन और गुड वेल्थ मिल रही है। पूरे कोरोना काल में स्कूलों को बंद कर दिया गया, आपके चुनाव रैलियां कभी नहीं बंद हुई सर, लेकिन स्कूल बंद कर दिया गया। What do you mean? क्या कहना चाहते हैं आप? एजुकेटेड हो जाएगा भारत तो वो आगे निकलेगा,
उत्तर प्रदेश
इसका जवाब दीजिए ना
में इसी कोरोना काल में, उत्तर प्रदेश में इसी कोरोना काल में 20 लाख उत्तर प्रदेश में नए राशन कार्ड बने। किसके लिए बने? गरीबों के लिए बने, मजदूरों के लिए बने, किसके लिए बने? किस प्रदेश ने इस तरीके का काम किया बताइए आप?
सर। सर सर, राशन कार्ड तो बनाना, राशन कार्ड बनाना आपकी मजबूरी है, वो इस देश के निवासी हैं, वो आपकी मजबूरी है।
20 लाख नए राशन कार्ड बने और सबको निःशुल्क राशन दिया गया, निःशुल्क राशन सबको दिया गया। इस तरीके का काम किस प्रदेश ने किया बताइए आप?
आपने बहुत बड़ा एहसान नहीं किया, वो उनकी मजबूरी है, आपको करना पड़ेगा, आपको करना।
किस प्रदेश ने इस तरीके का काम किया? आपकी महाराष्ट्र में सरकार है, महाराष्ट्र में आपने काम किया, इस तरीके का नहीं किया ना।
आप तो सर, आप कोई भी योजना लेके आओ, आप फेलियर होते हो, आप फेलियर होते हो। Make it India total fail. आइए देखिए मेक it India, आप जितना भी आयुष्मान योजना टोटल फेल सर। इसके साथ साथ में आप नैतिक मूल्यों पे बात करते हैं, आपका इससे ज्यादा फेलियर होना और क्या दिखाएगा कि आपके भारतवर्ष की थूथू पूरे वर्ल्ड लेवल पे हुई, वर्ल्ड लेवल पे आपकी थूथू हुई है कि भारतवर्ष अपने को हर जगह चैनलाइज कर रहा है।
ठीक ठीक है बबीता जी, लेकिन यही सवाल खड़ा हो जाता है ना कि ठीक है, लेकिन वो एक कानून लेके आ रहे हैं, इस पर फजीयत करने की क्या बात है? आप भी वही लेके आए थे, नसबंदी कराने की बात हुई थी, तो सपोर्ट दीजिए ना इसको लेकर, क्योंकि जनसंख्या तो एक बड़ी समस्या है भारत के लिए।
हाँ बिल्कुल सपोर्ट देंगे मैडम, प्लानिंग दे, प्लानिंग, फैमिली प्लानिंग दे कि अगर हमारे पास 4 बच्चे हैं, चाहे हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, किसी भी वर्ग के हो, तो क्या उन 4 बच्चों में से उन 2 बच्चों को ये श्योर शॉट कर रहे हैं कि हाँ उनको सरकारी जितनी भी इनके पास योजनाएं हैं सबको उपलब्ध कराएंगे? बोलेंगे, गारंटी करें उसकी। दूसरी
अरे आपने कितनों को
केसी जैन जी,
गारंटी प्लानिंग की करें, फैमिली
नौकरियां दे दी? 70 साल तक आपने
गारंटी क्यों नहीं दे पा रहे?
प्लानिंग की करें, फैमिली प्लानिंग।
राज किया, 70 साल तक आपने राज किया, कितनों को नौकरियां आपने दे दी?
ये झूठ बोलते हैं सर मैडम कि आप सर हमने, चलिए हम 70 साल में हमने जो स्टैंड किया था, बिजनेसमैन आपके सामने फेल है, जीएसटी रिटर्न नहीं है, 2-2 4-4 करोड़ बिजनेस वाले बिजनेसमैन आपसे दुखी, किसान आपसे दुखी, पुलिस संपदा कर्मी आपसे दुखी, हिंदू मुसलमान आपसे दुखी।
अपनी झोली भरते रहे। कॉमनवेल्थ घोटाला, 2G स्पेक्ट्रम घोटाला, जीजा जी घोटाला, घोटालों की सरकार रही आपकी। आपने क्या काम कर दिया? क्या काम कर दिया आपने? अगर हॉस्पिटल होते तो ये कोरोना महामारी में ये दशा नहीं होती। एक भी पीपीई किट बनाने की एक भी हमारे पास कंपनी नहीं थी, एक भी कंपनी नहीं थी जो पीपीई किट बना रही हो।
काम बता दो ना, काम किसके लिए किया?
ये भी काम किया आपने, ये आपका विकास
खाली बस आपकी योजनाएं
ठीक है,
है।
बड़ी बड़ी उत्तर प्रदेश में बोर्ड
ठीक है,
क्या बात है?
लगाना, उत्तर प्रदेश number 1 Pradesh.
ठीक है, Mateen Khan मुस्लिम धर्म, ठीक है केसी जैन
What do you mean?
पीपीई किट बनाने वाली एक भी कंपनी थी देश में नहीं थी।
जी, जी ठीक है केसी जैन जी, आप अभी तक माफ कीजिएगा, ठीक है मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। मुस्लिम धर्म गुरु हमारे साथ मतीन खान जी भी जुड़ चुके हैं। मतीन खान, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये जो जनसंख्या कानून को लेकर, population control को लेकर एक धर्म संकट पैदा होने लग गया है, ये क्यों हो रहा है? क्यों इस तरह की सोच उत्पन्न हो जाती है कि नहीं एक धर्म विशेष के लिए ये कानून लाया गया है, इस तरह की सोच क्यों?
भाई ये बेसिकली यहाँ पर इस देश के अंदर एक लाइन खींच रहे हैं कि ये गरीब लोग हैं और ये अमीर लोग हैं। आप गरीबों का जो गांव गिराव कस्बात करीने में जाएंगे, वहाँ पर जो बर्थ रेट है, बर्थ रेट अगर 3-4 बच्चे हो रहे हैं तो 2 बच्चे तो उसके बर्थ के at the time of birth वो बच्चे मर जाते हैं। 95% हमारे गांव गिराव की जो महिलाएं हैं वो एनीमिक हैं, रिपोर्ट्स हैं बाकायदा।
ऑफ कोर्स
1000 में बहुत बड़ी तादाद में शहरी क्षेत्र में जो लोग सुसज्जित हैं उनके यहाँ करीब 8-10 बच्चे मरते हैं, और जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ 4 बच्चों में 2 बच्चे मर जाते हैं।
जी।
2 बच्चे जो अब जब तक के,
कहां से डाटा ले आए आप?
केसी जैन जी
अरे डाटा है,
कहां का डाटा आप ले
बोलने दीजिए।
रिपोर्ट्स हैं, अरे
आए हैं?
केसी जैन जी देखिए,
रिपोर्ट है, आप
कहां का सरकारी डाटा है कि आपने कोई सर्वे कराया?
केसी जैन जी आप इंटरप्ट मत करिए, मैं आप पर आऊंगी।
आपके पास कोई संस्था है?
केसी जैन जी प्लीज एक एक करके बोले।
नहीं, आपके पास कोई संस्था है? कहां से डाटा ले आए?
केसी जैन जी एक एक करके बोले प्लीज।
मृत्यु दर 50% है, मृत्यु दर
गांव,
केसी जैन जी,
50% है, 50% मृत्यु दर है।
अरे आप
कहां पे, किस जिले में मृत्यु दर 50% बताइए आप हमको, किस जिले में 50% मृत्यु दर?
मैं लास्ट बार केसी जैन जी,
चिल्लाना आपका मजहब बन
ठीक
कहां से डाटा ले आते हैं आप?
गया है, बस ये है मेन मामला ये
चिल्ला नहीं रहा हूं आपको,
देखिए मतीन
है कि
पूछ रहा हूं।
जी यहाँ पर,
आप
हवा हवाई बातें करते हैं, 2 बच्चे मर जाते हैं, 2-4 पैदा होते हैं।
केसी जैन जी प्लीज, मैं लास्ट बार आपको कह रही हूँ प्लीज एक एक करके।
सिर्फ,
हमारे साथ इस वक्त हिंदू धर्म गुरु चक्रपाणी महाराज जी भी जुड़ चुके हैं। चक्रपाणी महाराज बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। देखिए मतीन जी, जो आप बात कह रहे हैं वो चीज को मैं समझ रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे अंतर आ जाता है जनसंख्या को लेकर, हिंदू और मुस्लिम का नहीं, ये गरीब और अमीर का।
जी धन्यवाद।
क्योंकि हम ये देखते हैं जब हम population control पर जाते हैं तो गरीबों के बच्चे ज्यादा होते हैं, ये बात भी मानने वाली है। और इस समय जो जनसंख्या है वो नियंत्रण इसीलिए नहीं हो पाती है, तो यहाँ पर धर्मों को बांट देना सही नहीं है।
मैं धर्म की बात ही नहीं कर रहा, मैं तो
जी
देखिए कीर्ति जी, मैं आपको बता दूं, रही बात मतीन जी की, तो मतीन जी जो है निश्चित रूप से कहीं ना कहीं मतीन जी का हमेशा उल्टी बातें करते हैं, लेकिन एक बात मैं बताना चाहता हूं कि वास्तव में जनसंख्या नियंत्रण बिल्कुल बहुत जरूरी है कानून बनाना, क्योंकि आप देखो कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि सबसे पहले संसाधनों पे अधिकार अल्पसंख्यक का होगा।
कह रहा हूँ कि इसको दो श्रेणी बना रखी है, एक अमीरों की श्रेणी है, गरीबों की श्रेणी है।
क्यों कहा था? क्योंकि सीमित संसाधन है। तो भाई सबका अधिकार हो, सबका अधिकार तब होगी जब जनसंख्या नियंत्रण में रहेगी। तो जनसंख्या नियंत्रण के लिए क्या हिंदू क्या मुस्लिम सबके लिए कानून जब बन रहा है, और हम तो ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि केंद्रीय स्तर पर जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की आवश्यकता है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक हर जगह जो है जनसंख्या नियंत्रण, क्योंकि संसाधन एक सीमित है। तो इसलिए ये पता नहीं क्यों मजहबी दृष्टि से मतीन जी चाहे अन्य स्कॉलर जो मुस्लिम स्कॉलर है देखने का काम कर रहे हैं कि ठीक है कि शिक्षा को जरूरी है, लेकिन आप देखो कि कभी भी जनसंख्या के खिलाफ मदरसों से या और मुस्लिम संस्थाओं से कभी फतवा तो नहीं जारी होता है।
ये और जिस प्रकार से जनसंख्या का एक संतुलन एक बिगड़ा हुआ है।
देखिए चक्रपाणि महाराज जी, ये जरूरी है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून लाया जाए, ये मेरा भी मानना है, लेकिन ये एक देश एक कानून क्यों नहीं लाया जाता है? ये राज्यों में क्यों बांट दिया गया है?
हाँ नहीं, बिल्कुल ठीक आप बोल रही है, ये एक देश से कानून होना चाहिए।
देखिए कीर्ति जी,
आ रही हूँ केसी जैन जी, प्लीज जी।
और जी दिल्ली हाई कोर्ट ने भी जो समान नागरिक संहिता की बात का वही कहा, तो इसलिए समान नागरिक संहिता भी होना चाहिए, सबके लिए बराबर होना चाहिए, कोई किसी का, और उसमें इसी तरह से केंद्रीय कानून बने और सबके लिए लागू हो। ये नहीं कि मतीन भाई कुछ और कहें हम कुछ और कहें, क्योंकि जब देश रहेगा तो ही हम रहेंगे और लोग रहेंगे।
बिल्कुल जरूरी इसीलिए क्योंकि मूलभूत सुविधाएं जो है उनसे वंचित लोग इसीलिए हो जाते हैं वंचित, क्योंकि कहीं ना कहीं जनसंख्या हमारे वहां पर ज्यादा है और इसको लेकर भी 2 करोड़ नौकरियां देने की बात होती है, लेकिन कैसे दी जाए जब 130 करोड़ की आबादी है।
और इस संसाधनों के सब।
मतीन जी, आपका क्या कहना है कि जब कुछ, मैं आपको बिल्कुल इस चीज में नहीं घसीट रही हूँ, लेकिन कुछ धर्म के ठेकेदार हैं जो आप भी मानेंगे कि आज के टाइम पे भी जो इस कानून को लेकर भी वो कहीं ना कहीं अपनी छवि को मजबूत करने के लिए, इसका विरोध करने के लिए उतर ही आते हैं, आप उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
देख, अब लक्षद्वीप में 2 से कम भी रेशियो है। लक्षद्वीप तो 96% मुस्लिम आबादी है वहाँ।
नहीं, बिल्कुल, मैं ये चीज देखिए, मैं एक चीज मैं कंप्लीट कर दूं, जो फर्टिलिटी रेट है मैं आपको बता दूं कि हिंदुओं में 4.3 है, वहीं मुस्लिम्स में 4.1 आई है और उसको गिरा के अब जो है वो 2.13 हिंदुओं में है और 2.6 मुसलमानों में है।
हाँ, अब
तो ऐसा नहीं है कि कहीं से भी कि मुसलमानों के बच्चे ज्यादा हैं या हिंदुओं के बच्चे ज्यादा हैं, ऐसा कहीं पे भी आप ये चीज धर्म को नहीं बांट सकते।
देखिए, अभी आपने इससे पहले एडमिट किया था कि जब लोग अवेयर होंगे, शिक्षित होंगे, लोग जागरूक होंगे, तब वो खुद ब खुद उनकी फैमिली प्लानिंग हो जाती। खुद ब खुद आप डंडा मार के कहेंगे कि साहब जो है वो बच्चे कम पैदा करो, ये कैसे हो जाएगा? आप अवेयर करेंगे नहीं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएंगे नहीं, आप रिस्पॉन्सिबल आप होंगे नहीं।
अरे किसको जेल भेज दिया जा रहा है भाई? डंडा मार के क्यों? किसको जेल भेज दिया जा रहा है?
आपने लोगों के एक लाइन बना रखी, गरीबों को मार देंगे, गरीबों का
ज्यादा बच्चे होंगे तो उसको जेल भेज दिया जा रहा है जो आप कहें डंडा मार करके।
केसी जैन जी प्लीज, मैं आ रही हूँ, आप पे एक एक करके बोलेंगे तो सुनाए।
कत्ल कर देंगे, गरीबों को जीने का
मतलब
देखिए
अधिकार नहीं है
गरीब 10 बच्चे
मतीन जी
इस देश में गरीबों को जीने का अधिकार नहीं होगा।
पैदा करेगा तो अमीर हो जाएगा, गरीब 10 बच्चे पैदा करेगा तो अमीर हो
बिल्कुल जीने का अधिकार, मतीन जी,
आप
जाएगा,
केसी जैन जी
अवेयर करेंगे नहीं, आप
मुसलमान 10 बच्चे
प्लीज मैं आ रही हूँ।
उनको शिक्षित करेंगे नहीं, आप उनको किसी तरह की सुविधाएं देंगे नहीं, आप
पैदा करेगा तो अमीर हो जाएगा।
मतीन जी देखिए, नहीं
मेडिकल फैसिलिटीज देंगे नहीं,
नहीं,
मतीन जी
वो मर रहे हैं और आप उन पर उल्टा बयान करते हैं।
मुसलमान 10 बच्चे पैदा करेगा तो अमीर हो जाएगा।
देखिए
बाकायदा रिपोर्ट्स है इसकी कि जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं, 95% महिलाएं अनीमिक हैं,
आपकी वाह।
बिल्कुल बिल्कुल
बीमार हैं। और वो बच्चे पैदा होते हैं तो बच्चे जब पैदा होंगे, जब माँ कमजोर होगी तो बच्चे ऑलरेडी मरेंगे, और जब मरेंगे तो उनका ट्रीटमेंट कौन करेगा, उनका देखभाल कौन करेगा?
अरे मैं भी गांव से हूं, मैं भी गांव से हूं,
और अगर 2
देखिए मतीन
मैं
बच्चों का कानून बन
जी,
भी गांव से हूं, गांव की स्थितियों को मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं।
जाएगा तो वहां पर वो महिलाएं जो पहले से ऑलरेडी अनीमिक है, 2 बच्चे के बाद वो बच्चे
हमारी विधानसभा कुर्सी
केसी
वो
है
जैन जी मैं आप पर आऊंगी
अगर नहीं
बाराबंकी की,
जब आप जवाब दे दीजिएगा।
रहे तो क्या करेंगे वो?
एक साथ दो दो लोग बोलेंगे तो समझ में नहीं
बाराबंकी की कुर्सी
कैसी बात कर रहे हैं आप?
आएगा।
विधानसभा है हमारी, एक एक गांव का
बेवजह की
केसी जैन जी एक
दौरा हमने
बात करते हैं आप,
साथ दो दो लोग बोलेंगे तो
किया है।
खाली चीखने चिल्लाने की बात करते हैं आप।
समझ में नहीं आएगा, प्लीज इंटरप्ट मत करिए, I request you.
मतीम जी, सीधा तौर पर यह कहना है, यहाँ पर ये नहीं हो रहा है, यहाँ पर गरीबी और अमीरी का फर्क आ गया है, लेकिन कहीं ना कहीं इस फर्क को मिटाना होगा, क्योंकि आप भी देख रहे हैं कि गरीबों के 4-4 6-6 बच्चे हो जाते हैं। हालांकि जो आप एनेमिक जो एक मुद्दा उठा रहे हैं वो भी अपने आप में एक बहुत जरूरी है कि गरीब लोगों को और ग्रामीण इलाकों की महिलाओं को वो मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल पा रही है, वो जरूरतें नहीं मिल पा रही हैं। उन्हीं जरूरतों को उन तक पहुंचाने के लिए जनसंख्या को नियंत्रण में लाने की भी आवश्यकता है।
भाई हुकूमत, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही।
मतीम जी, ये भी तो आप मानेंगे ना?
आप हुकूमत की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है?
बिल्कुल कि
लोगों को एजुकेट करना, अवेयर करना। क्या काम किया है बताइए? बीमार हुए लोग अभी कोरोना में, कितने लोगों को ट्रीटमेंट दिया है? ऑक्सीजन तो दे नहीं पाए हैं।
ट्रीटमेंट आप करने गए थे, आप करने गए थे, आपकी संस्था करने गई थी ट्रीटमेंट।
अरे सरकार आपकी है, आप क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहे हैं? आप अपने अपने सवाल पूछो तो आपको मिर्चा लग रहा है।
40 करोड़ लोगों को टीका लगा, किसने लगवाया टीका? सरकार ने नहीं लगवाया टीका, आपने लगवाया टीका?
आपको नहीं सवाल, आप सवाल क्यों नहीं पूछ, सवाल पूछ रहे हैं, आपको नहीं होता है, आप खाली रंग में देखना चाहते हो।
नहीं, टीका आपने लगवाया। 40 करोड़ लोगों को जो टीका लगा है भारत देश में, ये आपकी संस्था ने लगवाया कि सऊदी अरब से लोग आए थे लगवाने, या पाकिस्तान से आए थे लोग लगा करके चले गए?
देखिए केसी जैन जी सुनिए, केसी जैन जी प्लीज विवादित बयान मत दीजिए यहाँ पे।
अरे जो हम बात कर रहे हैं आप उसको हिंदू मुस्लिम में ले करके
नहीं,
नहीं
आना
पाकिस्तान से लोग आके लगा के
देखिए,
चाहते हैं,
चले गए टीका।
विवादित बयान मत दीजिए केसी जैन जी प्लीज,
आपका काम ही है सिर्फ।
40 करोड़ लोगों को टीका जो लगा है, सऊदी अरब से लोग आके लगा गया टीका, कुछ हुआ ही नहीं, कुछ हुआ ही नहीं।
मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी किसी तरह का विवादित बयान यहाँ पे, मैं कह रही हूँ ना। देखिए मेरी बात सुनिए केसी जैन जी, सीधे तौर पर अब आप सुनिए केसी जैन जी, देखिए जो आप जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात कर रहे हैं, कुछ टाइम तक आप इसी पर दम भर रहे थे कि हमारे वहां पर 65% से कम आयु वर्ग के, 35 से कम आयु के लोग हैं, युवा हैं हमारे भारत में, युवा हमारे सबसे बड़ी
अरे कहने से पहले सोचिए मैं क्या बोल रहा हूं।
सबसे बड़ी लाठी है।
एक लाठी है, इसको लेकर आप दम भर रहे थे।
यस जी,
और अब आर्थिक परेशानी आई तो यही जनसंख्या पे आप ताल ठोकने लग गए कि जनसंख्या ज्यादा है इसलिए कोरोना में सुविधाएं नहीं मिल पाई, इसलिए आर्थिक तंगी आ रही है।
नहीं नहीं, देखिए कीर्ति जी, बात यह है कि हमारे घर में कमाने वाला सदस्य एक और खाने वाले जब 10 लोग होंगे, और जब 10 बच्चों को हमको पढ़ाना पड़ेगा, तो हम अच्छी की एजुकेशन कहां से दे पाए?
अरे शहरी क्षेत्र में तो जनसंख्या कम है, वहां लोग क्यों मर गए कोरोना से?
देखिए, ये इस बात की आवश्यकता है आज के समय में कि बच्चों को अच्छी शिक्षा दी जाए, अच्छा भोजन उपलब्ध हो,
वहां क्यों नहीं आप गैस दे पाए, वहां ऑक्सीजन क्यों नहीं दे पाए, वहां क्यों नहीं एम्बुलेंस दे पाए, वहां क्यों नहीं
ठीक है
अच्छा माहौल उपलब्ध
मेडिकल
मतीन जी, एक एक करके
हो,
फैसिलिटीज दे पाए आप?
प्लीज, मतीन जी एक एक करके प्लीज।
अच्छा रहन सहन उपलब्ध हो। इसके लिए इस चीज की आवश्यकता है कि अच्छा भोजन, अच्छा रहन सहन, अच्छी एजुकेशन, इसके लिए इस बात की आवश्यकता है कि कम से कम बच्चे हों।
बिल्कुल आवश्यकता है, ये मैं खुद से मान रही हूँ केसी जैन जी, जनसंख्या नियंत्रण कानून आज की नहीं बहुत समय पहले की आवश्यकता है और इसे लागू हो जाना चाहिए था। अभी तक एक देश एक कानून लागू हो जाना चाहिए था, ये तो मैं बिल्कुल मान रही हूँ।
जी बिल्कुल कीर्ति जी, लेकिन कीर्ति जी
लेकिन जो सरकार इन्हीं को लेकर दम भर रही थी एक समय पे कि हमारे पास जनसंख्या है, वो ताकत से समस्या, ये दोनों चीजों में अंतर कैसे है, ये मैं समझने की कोशिश कर रही हूँ।
नहीं, देखिए कीर्ति
बस ठीक है, मैं जी
जी देखिए, अगर घर में 10 सदस्य हैं तो 10 मोबाइल चाहिए,
कि आपकी प्रॉब्लम नहीं है ना जैन साहब, ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ये जिसके घर का जो मालिक होता है ये उसकी प्रॉब्लम होती है।
लेकिन कमाने वाले उसमें कितने हैं, अच्छी एजुकेशन देने वाले कितने हैं, अच्छी एजुकेशन कैसे मिलेगी?
वो 10 मोबाइल खरीदे, 4 खरीदे, आप ये बयान मत दें।
तो उपभोक्ता नहीं, देखिए उपभोक्ता की दृष्टि से अगर देखेंगे,
चाहिए ये आपने अभी एक चीज और बोली कि मैं खुद गांव का रहने वाला हूँ। सर आप गांव के रहने वाले हो, आपके सांसद, आपके मुख्यमंत्री, आपके विधायक वो भी गांव से उठ के आए हैं।
देखिए
वो मूलभूत
देखिए बबीता जी और केसी जी, बिल्कुल बबीता जी और केसी जैन जी, देखिए एक समय पर जब आप जो 10 लोगों की बात केसी जैन जी आप कह रहे हैं, मेरी बात सुन लीजिए केसी जैन जी, मैं आपकी बात बिल्कुल सुन रही हूँ, लेकिन आप मेरी बात को नहीं समझ पा रहे, मेरे प्रश्न को नहीं समझ पा रहे।
देखिए कीर्ति जी देखिए कीर्ति जी मेरी बात आ जाए।
मैं सीधे तौर पर यह कह रही हूँ कि जिस तरह से आप दम भर रहे थे कि हमारे वहां पॉपुलेशन ज्यादा है इसलिए बाहर से निवेश भी अधिक हो रहे हैं, क्योंकि भारत में बड़ी आबादी वाला एक देश है तो उसको लेकर बाहर से भी निवेश आ रहे हैं। हालांकि ये बात कही गई थी तो इस पर गौर करिएगा, मैं आऊंगी आप पर, लेकिन चक्रपाणी महाराज जी भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं।
कीर्ति जी देखिए, आप समय की आवश्यकता ये है कि सबको बराबर का
ठीक है केसी जैन जी, मैं आ रही हूँ। ठीक है
जी
अवसर मिले।
चक्रपाणी महाराज जी, आपका क्या कहना है? कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस कानून को लेकर लगातार कहीं ना कहीं माहौल खराब करने की भी कोशिश करते हैं, चाहे आप साध्वी प्रज्ञा जी का भी बयान सुन
देखिए कीर्ति जी, आपकी
सरकारी आवास सरकार दे रही है, ग्रामीण आवास सरकार दे रही
सकते हैं, उन्होंने जिस तरह से बयान दिया।
देखिए कीर्ति जी, एक बात
है,
आ रही
जरूर है, ये
और जिनके घर में
हूँ केसी जैन जी, प्लीज।
आपकी
10 लड़के हैं, दसों ने काम अलग अलग रह
जी चक्रपाणी जी।
कीर्ति जी आपकी बात बिल्कुल सही है।
रहे हैं।
कुछ लोग जब चुनाव आता है तो राजनेता जो है अपनी जनसंख्या पे इतराते हैं और बाद में उसी की बातें करते हैं। बिल्कुल आप सही कही, और समान नागरिक संहिता सबके लिए एक कानून बनने बहुत जरूरी है। दूसरी बात देखो, मतीन भाई जो बोल रहे हैं कि शिक्षा जरूरी है, बिल्कुल शिक्षा जरूरी है, लेकिन ये बताओ जब एक विस्फोटक की स्थिति में आ गई, अभी कोरोना की बात किया, कोरोना में आप देखिए कि स्थिति ये हो गई थी।
चक्रपाणी जी, कहाँ विस्फोटक की स्थिति आई है? एक मिनट मैं आपको टोकना चाहूंगी, लेकिन 1991 से 2001 में 21.54% थी जनसंख्या, और आज ही वही 2001 से 2011 पे अगर आप ले रहे हैं तो 17.64% रह गई, यानी कि जो गिरावट आई है जनसंख्या में, तो आप अभी कैसे कह रहे हैं कि ये तो अब ज्यादा हो गई, गिरावट आई है जनसंख्या में?
नहीं, वो गिरावट नहीं, देखिए जनसंख्या का संतुलन बहुत बिगड़ गया है और स्थिति समझिए, संसाधन एक सीमित संसाधन है, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में देखिए, चिकित्सा के क्षेत्र में
वृद्धि दर में कमी आई होगी। जनसंख्या वृद्धि दर और जनसंख्या दो अलग अलग चीजें हैं। वृद्धि दर
केसी जैन जी, मैं आ रही हूँ,
देखिए या और
का मतलब यह है कि
मैं आपका भी
जो भी चीजें
वृद्धि दर बढ़ती है।
जवाब दूंगी, एक सेकेंड।
हैं ये
जी चक्रपाणी जी, कंप्लीट करिए।
जी, तो इसलिए जरूरी है कि सबको इसमें एक साथ खड़ा होकर के और एक साथ जनसंख्या नियंत्रण कानून के लिए देखिए जागरूकता तो होती रहेगी, लेकिन कानून से लोगों को जब कानून का डर होता है तो कानून जब बनता है तो उससे भी जागरूकता आती है। ठीक है कि पढ़े लिखे लोग ज्यादा बच्चे पैदा नहीं करते, लेकिन एक वर्ग ऐसा है जो जरूरत से ज्यादा जनसंख्या बढ़ाने में लगा हुआ है। जब हम चार हमारे 40 का सिद्धांत रहेगा तो स्वाभाविक रूप से वो जनसंख्या बढ़ेगी।
चक्रपाणी जी, फिर मैंने कहा ना, आप कह रहे हैं कि एक विशेष,
किस वर्ग की बात कर रहे हैं सर? किस वर्ग की बात कर रहे हैं? विशेष विशेष रूप से वर्ग का नाम खुल के लीजिए।
नहीं, मुस्लिम समाज की बात कर रहा हूँ, हम चार
अच्छा सर,
अच्छा,
जी
हमारे 40
कोई
आप एक
अच्छा ये
वो बता दीजिए।
माफ कीजिएगा चक्रपाणी जी, फिर मैं आपको यही चीज बता दे रही हूँ, जो हम आपको लगातार आंकड़े दे रहे हैं उसमें टोटल फर्टिलिटी जो आप रेट है वो घटा है मुस्लिम्स
और क्या हिंदू थोड़े प्यार करता है?
सर डाटा चेक करो पहले।
में, हिंदुओं के मुताबिक मुस्लिमों में घटा है। और ये हम भी देख रहे हैं अपने आसपास में कि अब मेंटालिटी बदल रही है चक्रपाणी जी।
बिल्कुल
आज भी मुस्लिम्स यही कहते हैं कि हमें दो ही बच्चे चाहिए। कई मेरे सराउंडिंग में ऐसे लोग हैं जो
बिल्कुल
एक एक दर्जन बच्चे पैदा हो रहे हैं, एक एक दर्जन बच्चे,
आजकल ये बात कहते हैं।
ऐसा नहीं है। देखिए
और
गलत
जनसंख्या मुस्लिमों की
वो सारी की
बयानबाजी नहीं केसी जैन जी,
बढ़ेगी,
सारी सरकारी सुविधाओं का लाभ ले रहे हैं, सरकारी सुविधाओं का लाभ ले रहे हैं जिसके घर में एक दर्जन बच्चे।
प्लीज, गलत बयानबाजी नहीं। हिंदू मुस्लिम एंगल मत देने की कोशिश किया करिए हर जरूरत भरी चीजों में। जनसंख्या नियंत्रण कानून जरूरी है देश के लिए, हिंदू मुस्लिम नहीं बढ़ जाता इसमें कोई। जी चक्रपाणी जी।
बिल्कुल देखिए देश के लिए, जी बिल्कुल आप ठीक बोल रहे हैं, देश के लिए जरूरी है। और इसमें देखो बैठ करके इस पे डिबेट हो सकता है, बैठ के इसमें किसी प्रकार के संसद में से बहस होने की करने की आवश्यकता है और करके इसको जरूर बनाना चाहिए। लेकिन इसके पहले समान नागरिक संहिता भी बने और जनसंख्या नियंत्रण कानून। लेकिन जनसंख्या नियंत्रण कानून देश की आवश्यकता है, इसको हिंदू मुस्लिम के दृष्टि से न देखिए तो भी ये निश्चित रूप से जनसंख्या जो है वो विस्फोटक हो चुकी है देश की और ये ठीक नहीं है। आप देखिए कोरोना काल में लोगों को बेड तक की व्यवस्था नहीं मिल पा रही थी, कितनी हाय तौबा मची थी, उसका कारण क्या था? मात्र जनसंख्या है। तो इसलिए गाँव में तो लोग
नहीं sir sir sir, failure failure, not जनसंख्या, failure.
हाँ फेलियर भी है, failure भी मैं सरकार तो हो ही जाएगी
Government is failure, government is a point to correction, please Pandey ji, point for the correction, they are totally failure.
नहीं।
जब आपके शहर में आपको पता है कि हम कैंसर पीड़ित हैं और आप कैंसर की दवाई की सप्लाई विदेशों में कर रहे हो, क्योंकि आपको अपने नाम की ज्यादा चिंता है कि भारत सरकार, प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे बड़े ही अच्छे इंसान हैं, देशों में प्रचलित करने के लिए ये काम किया गया। पॉइंट फॉर the correction, क्योंकि आप जी
लेकिन बबीता जी, कहीं ना कहीं चुनाव, आप जिस बातों को कह रही हैं उसको लेकर ये भी तो हो जाता है कि हमारे वहां 130 करोड़ की आबादी है, ये भी मानना गलत नहीं होगा ना कि जनसंख्या भी हर चीज के आड़े आ ही जाती है, चाहे वो नौकरी की बात हो या फिर आप किसी चीज की, आप मूलभूत सुविधाएं जो इसी वजह से सरकारी चीजों का लाभ लोगों को नहीं मिल पाता है क्योंकि जनसंख्या इतनी है, ये भी तो मानना होगा। लेकिन इसको ये कह देना बबीता जी कि चुनाव आ गया है तो बिल लाया गया, अब चुनाव तो 2017 में भी था, 2019 में भी था, स्थानीय
संसार
तो फिर सर सर मैडम 2014 से ये क्यों चुप है?
चुनाव भी आए, अब 2022 में भी चुनाव आ रहे हैं, तो लगातार एक चुनाव, अब चुनाव आएंगे तो क्या बिल नहीं लाया जाए बबीता जी?
2014 में ही ला देती ना। नहीं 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 मैम, 2014 में ये कानून ला देते तो शायद हमारे में से कोई भाई बहन जो भी थे वो बच्चे कम पैदा करते।
ये भी तो गलत है।
अगर हमने 4 किया था तो हम 2 ही कर लेते, तो वहां कम से कम अगर आप रेशियो देखते तो काफी फर्क पड़ जाता। और जो मृत्यु दर की आप बात कर रहे हैं, मृत्यु दर का कोरोना के काल में आज तक डाटा देख लीजिए सर, अगर आप ये कानून नहीं भी लाते उससे ज्यादा तो मर गए सर कोरोना में, बिना दवा और बिना ऑक्सीजन के। लाशें आपने नहीं देखी क्या? लाशें देखिए ना गंगा में कितनी बही, गंगा भी छोड़ दीजिए, अस्पतालों में कितनी लाशें निकली।
क्यों नहीं है इंदिरा गांधी जी? इंदिरा गांधी जी और सरदार
आपने तो बड़े बड़े चैनल से ढकवा दिया उत्तर प्रदेश को, जैसे आपकी राजनीति बहाना है।
जी 10 सालों तक रहे केंद्र में, मनमोहन सिंह भी 10 साल तक रहे प्रधानमंत्री,
लाशों पे षड्यंत्र करते हैं आप लोग। आप लाइए ना कानून, प्लान दो, प्लान दो, प्लान दो सर, प्लान दो। प्लान की बात कर रहे हैं, बिना प्लान के आप कोई भी कानून ला देते हो। आप फिर कहते हो आर्थिक स्थिति मेंटेन कर रहे हैं।
अरे
अरे आर्थिक स्थिति, आप मुझे ये बताइए, जितने आपके नेता हैं जो आज तक विदेश रणनीतियों को फॉलो करते हैं, आप मुझे जवाब दें।
मनमोहन सिंह जी को सलाह क्यों नहीं दी? 10 साल तक केंद्र में प्रधानमंत्री रहे, कहां चली गई थी बुद्धि? बुद्धि विवेक कहां चला गया था?
आपके
जवाब ले लेते हैं बबीता
मुस्लिम
चिल्लाने से कुछ भी नहीं होगा,
जी, जवाब
तुष्टिकरण कर रहे थे,
आपके चिल्लाने से नहीं होगा।
ठीक है। केसी
बताएं
मुस्लिम तुष्टिकरण कर रहे थे, मुसलमान नाराज हो जाएगा, अल्पसंख्यक नाराज हो जाएगा,
जैन जी,
कौन कर रहा है, कौन?
आपको ये डर सता रहा था ना। देखिए, देश के विकास के लिए, प्रदेश के विकास के लिए जिस भी बलिदान की आवश्यकता होगी, भारतीय जनता पार्टी वो बलिदान देने के लिए तैयार है।
आप इसमें आप मास्टर हो, आप मास्टर हो। कभी राम मंदिर के नाम पर चंदेबाजी करके हिंदू मुसलमान लड़ा देते हो। उत्तर प्रदेश के लोग अब आपके प्रलंबन में नहीं आने वाले, ना हिंदू ना
हम सत्ता के लोलुप नहीं है, हम कांग्रेस की तरह सत्ता लोलुप नहीं है।
केसी जैन जी, एक
मुसलमान, दोनों नहीं आएगा।
प्रदेश के लिए, देश के लिए जो चीजें अच्छी है,
खास विशेष वर्ग की बात हर बार क्यों बीच में
क्यों
जो
आ
करते हैं?
आवश्यक है, वो कानून लेकर के आएंगे हम।
जाती है? केसी जैन जी और बबीता जी प्लीज, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन हर बार एक खास विशेष वर्ग की बात क्यों आ जाती है जब मैं आपको लगातार आंकड़े दे रही हूँ, मैं लगातार आपको बता रही हूँ, इसमें हिंदू, इसमें धर्म में बांट देना इस चीज को मुझे कहीं से सही नहीं लगता है कि आप धर्मों में क्यों बांट रहे हैं।
प्लीज।
मतीन जी, आपका क्या मानना है? आप खुद उस समुदाय से आते हैं, आपने भी देखा होगा क्या मेंटालिटी आज के टाइम पे रह गई है लोगों की। क्या ये जरूरतें हैं कि 4 बच्चे होने हैं घर में, या हिंदुओं में 2 बच्चे होते हैं, मुस्लिम्स में 4 बच्चे, या मुस्लिम्स में 2 बच्चे होते हैं हिंदुओं में, ये आज की मेंटालिटी रह गई है? मुझे तो लगता है आजकल सब पढ़े लिखे हैं, सिर्फ गरीब और अमीर का फर्क रह गया है।
नहीं, ऑफ कोर्स, बिल्कुल।
मैं यही तो बार मैंने बात ही यहीं से शुरू की थी, अमीर और गरीब का मसला है, जहाँ पर लोगों को अवेयर नहीं है, लोग शिक्षित नहीं है, जहाँ पर मूलभूत सुविधाएं नहीं है, उनको लोगों को फैमिली प्लानिंग के बारे में मालूम ना, कानून बना दोगे, देखो कैसे रोक लोगे। महिलाएं अगर वहाँ पे गर्भवती हो जाएंगी, दो बच्चे और तीसरा अगर गर्भ धारण कर लिया तो इससे क्या होगा? गर्भपात कराएंगे, यही होगा।
ये एबॉर्शन करा देंगे, ये एबॉर्शन करा
अरे क्या
एबॉर्शन तो आम कर
देंगे।
बेवकूफी वाली
देंगे आप,
बिल्कुल मतीन जी, आपने बहुत
बात करते हैं मौलाना साहब,
एबॉर्शन आम कर देंगे आप,
एक बात देखिए केसी जैन जी, इस पे जवाब
मौलाना साहब क्या बेवकूफी वाली
यही करना चाहते हैं
देना,
बात करते हैं।
आप।
गर्भपात करेंगे,
अवेयर करेंगे नहीं आप, आप सुविधाएं देंगे
केसी जैन जी
गर्भपात करेंगे, क्या बेवकूफी वाली बातें कर रहे हैं आप बैठ करके राष्ट्रीय चैनल पे।
नहीं, आप लोगों को शिक्षित करेंगे नहीं, आप शिक्षित करेंगे नहीं।
देखिए, केसी जैन जी प्रतिदिन,
सरकार की क्या जिम्मेदारी होती है?
केवल और केवल आप पहले कानून का मसौदा पढ़ लीजिए, कानून का मसौदा पढ़ लीजिए
सरकार एक गार्जियन होता है, गार्जियन की जिम्मेदारी होती है अपने बच्चों को बताना, उसको गाइड करना, उसको उंगली पकड़ के चलाना,
केसी जैन जी देखिए
और
उसको बताना कि ये
मैं
आपकी पीड़ा हमको समझ में आती है।
गलत है, ये सही है। वो करेंगे नहीं आप, डंडा चला देंगे आप सिर्फ।
आप जिसकी आड़ ले रहे हैं,
आप गरीबों को मारने का हत्या
ठीक है मतीन जी, केसी जैन जी सुनिए,
आपकी पीड़ा समझ में आती है
करेंगे आप भ्रूण
केसी जैन जी
हमको, आपकी पीड़ा जायज है।
हत्यारे होंगे आप ऐसा कानून करके भ्रूण हत्या के आप जननी होंगे आप।
ठीक है मतीन जी, ठीक है, ठीक है,
आपने जिस तरह से चाइना की दुर्दशा हुई है वही हालत आप देश का करना चाहते हैं आप।
ठीक है मतीन जी। देखिए केसी जैन जी, 70,000 बच्चे प्रतिदिन पैदा होते हैं, ये बात आपको पता है। और जो मतीन जी कह रहे हैं उनका साफ तौर पर ये कहना है शिक्षित करना भी लोगों को जरूरत है, क्योंकि यहाँ पर गरीबी और अमीरी का फर्क, एक मिनट सुन लीजिए, गरीबी और अमीरी का फर्क साफ तौर पर दिखाई पड़ता है, आप ये भी जानते हैं।
देखिए
जो शिक्षित है उनको खुद ब खुद पता है कि एक बच्चे या 2 बच्चे आज के लिए सबसे सही है, क्योंकि महंगा स्कूल की फीस महंगी हो चुकी है, महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ गई है, लेकिन गरीबों के लिए क्या, उनकी मूलभूत सुविधाएं तो एक रोटी कपड़ा और मकान ही रह गई है फिलहाल के लिए।
Of course, yes.
तो शिक्षित करना ग्रामीण इलाकों में जरूरी है, ये मानेंगे ना आप?
कीर्ति जी, कीर्ति जी देखिए, पहली बात तो यह है कि ग्रामीण स्तर में शिक्षा स्तर को बहुत बेहतर किया गया है।
जी
और अगर जो बात मतीन जी कह रहे हैं, वास्तव में अगर पिछली सरकारों ने शिक्षा पे ध्यान दिया होता तो ये स्थितियां नहीं होती। लेकिन 1 लाख से ज्यादा प्राइमरी स्कूलों की वृद्धि केवल और केवल उत्तर प्रदेश में हुई है। मैं आपको बता दूं कि प्राइमरी स्कूल के साथ साथ जो
प्राइमरी स्कूल कहाँ से, कौन सा डाटा ले आए? अरे त्यागी जी कहाँ से डाटा ले आए? 1 लाख प्राइमरी विद्यालय खोल दिया आपने।
हायर एजुकेशन है उस पर भी पूरा पूरा ध्यान दिया गया है।
अरे वाह,
सर
और मैं आपको बता दूं, ग्रामीण स्तर पे
कैसी बात कर रहे हैं आप? पूरे हिंदुस्तान में कहीं नहीं मालूम,
नहीं
जो ये कह रहे हैं मतीन जी की पीड़ा ये है, मतीन जी गरीब अमीर की बात नहीं कर रहे हैं।
किसी को मालूम 1 लाख विद्यालय खोल दिए। अरे ऐसा झूठ ना बोले, टीवी पे ऑन एयर बोल रहे हैं आप टीवी पे झूठ बोल रहे हैं, आप लोगों को आप गुमराह कर रहे हैं।
ये इनको गरीब अमीर से मतलब नहीं है, इनको दिक्कत है ये कानून ना आने पाए,
आप 1 लाख, भाई आप बताइए एंकर साहिबा, क्या 1 लाख विद्यालय खोल दिया इन्होंने?
सर आप
जिससे कि ये कानून ही ना आने पाए, जिससे कि
1 लाख झूठ बोल रहे हैं आप कतई झूठ बोल रहे हैं त्यागी जी, त्यागी जी झूठ बोल रहे हैं आप
केसी जैन जी,
सत्ता का लाभ लेते रहे, सरकारी
ऑन एयर झूठ बोल रहे हैं आप, केसी त्यागी जी झूठे हैं आप
केसी जैन जी
योजनाओं का लाभ लेते
झूठ बोल रहे हैं,
ठीक है, एक
रहे, सरकारी
कतई झूठ बोल रहे हैं आप
केसी जैन जी देखिए,
योजनाओं का लाभ
झूठ बोल रहे हैं आप।
गलत
लेते रहे
कोई डाटा हो पेश करिए आप, कोई डाटा हो
गलत गलत
और सरकार को
बताइए आप,
डाटा मत निकालिए।
कोसते भी रहे, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी ये लगाते रहे, सरकार को
गलत बयानी कर रहे हैं आप लोग गुमराह कर रहे हैं आप, खाली खाली आप हिंदू मुस्लिम करना चाहते हैं, सिर्फ
केसी जैन जी देखिए
कोसते भी
कुछ नहीं करना चाहते आप,
ना, बात ये धर्म पे बात मत घुमाइए।
रहे। ये नहीं चाहते हैं कि जनसंख्या नियंत्रण कानून
सिर्फ आप हिंदू
केसी जैन जी
आए।
मुस्लिम
सीधा जवाब दीजिए
अरे आप
करना चाहते हैं बस,
प्लीज।
10 बच्चे पैदा करिए, कौन रोक रहा है आपको?
सिर्फ आप हिंदू
केसी जैन जी प्लीज
आप 10 बच्चे पैदा
मुस्लिम करना।
सही जवाब दीजिए, धर्म की तरफ मत मोड़िए।
करिए, कौन आपको रोक रहा है?
लास्ट बार वार्निंग दे रही मैं आपको,
केवल और केवल, केवल और केवल सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिलेगा।
आप बताइए ना। ठीक है केसी जैन जी, आपने जो बात करी है 1 लाख आपने स्कूल खोले प्राइमरी, कहाँ
जिनके बच्चे ज्यादा होंगे
कहाँ
खोले हैं?
उनको
खोले बताइए,
डाटा सर डाटा डाल दो, डाटा डाल दो, ऑनलाइन डाटा डाल दो, कहाँ स्कूल खोला और स्कूल में प्रशिक्षण किसने दिया, टीचर कौन कौन सी है उसका डाटा डाल दो,
सरकारी लाभ नहीं मिलेगा। आपको क्या दिक्कत है? आप कह रहे हैं गर्भपात करा देंगे, कैसी भाषा का आप इस्तेमाल कर रहे हैं?
कितना बजट था, क्या था बताएं आप।
और इसके बाद क्या बजट दिया था ये डाल दो,
झूठ बोल रहे हैं, यार झूठ बोलते हैं
केसी जैन जी देखिए,
विधायक सांसद किसके निधि पे बना ये डाल दो।
आप,
सर बड़ा ये तो कॉमन सी चीज है, आप अगर किसी चीज की दावेदारी कर रहे हो कि मैंने किया तो सर उसको दिखाओ ना पब्लिक को। हम लोग सर हो सकता है अनपढ़ जाहिल हो सकता है हम लोग
दिखाई दे रहा है पब्लिक को,
अरे
देखें सर।
पब्लिक को सब चीजें दिखाई दे
झूठ बोल रहे हैं आप झूठे
ठीक है
रही है।
हैं,
मतीन जी और बबीता जी देखिए, केसी
हम बता तो
कतई झूठे हैं आप।
जैन जी मेरी बात समझिए।
रहे,
केसी जैन जी देखिए, गलत आंकड़े मत दर्शाइए।
20 लाख नए अकाउंट खुले राशन कार्ड, 20 लाख नए राशन कार्ड खुले कोरोना काल में।
दूसरा ये
किस प्रदेश
देखिए
राशन कार्ड शिक्षित कर देगा।
ने खोला? किस प्रदेश ने खोला? 20 लाख नए राशन कार्ड बनाए।
अरे राशन कार्ड शिक्षित करेंगे, भारत का संविधान है, हर भारतीय को
किसके लिए राशन कार्ड बने?
केसी जैन जी देखिए,
राशन कार्ड किसके लिए बने?
उसको जो है उसको खाने का अधिकार, खाना देना पड़ेगा आपको, शिक्षित आपको करना पड़ेगा।
वाह वाह, संविधान आ गया। मौलाना साहब को संविधान याद आ रहा है और मौलाना साहब को यह नहीं याद आ रहा है कि जनसंख्या वृद्धि हो रही है इतनी भयंकर, सरकार कैसे कहां पे क्या जुगाड़ करेगी।
आप नहीं कर रहे हो, फेलियर हो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर नहीं रहे हो, आप झूठे आंकड़े पेश कर रहे हो, झूठ बोलते हो, ऑन एयर झूठ बोल रहे हो। केसी त्यागी जी, भाजपा के क्या सारे लोग झूठे हैं क्या?
देखिए केसी जैन जी देखिए, गलत आंकड़े मत पेश करिए, ठीक है।
झूठ बोल रहे हैं आप।
मतीन जी और बबीता जी ठीक है, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन केसी जैन जी देखिए गलत आंकड़े मत पेश करिए। जो आप बात कर रहे हैं 1 लाख प्राइमरी स्कूल कहाँ खुले हैं, कैसे खुले हैं, इसका डाटा आप दे दीजिएगा।
हाँ, खोले गए पिछले 5 सालों में, 5 सालों में 1 लाख प्राइमरी स्कूलों
केसी जैन जी सुन लीजिए पूरी बात, पूरी बात सुन लीजिए केसी जैन जी।
सर
की वृद्धि हुई है 5 सालों में,
हम जनसंख्या
की ट्रेनिंग बहुत अच्छी देती है आपकी पार्टी सर,
5 सालों में।
नियंत्रण कानून पर हैं। केसी जैन जी देखिए, स्कूल खोल देना लेकिन उस स्कूल की हालतों को भी सुधार लाना वो भी जरूरी हो जाता है, ठीक है, वो अलग मुद्दा है।
बहुत अच्छी ट्रेनिंग मिलती है आप लोगों को सर, बहुत अच्छी ट्रेंड है आप लोग।
जनसंख्या नियंत्रण कानून की जहां बात कर रहे हैं वहां पर लगातार आप ये जो आपत्तिजनक बातें कर रहे हैं वो मत करिए। दूसरा, नियंत्रण कानून पर हर कोई आपके साथ है, हर कोई आपके साथ है, लेकिन इस पर शिक्षित करने की जरूरत है।
क्या दिक्कत है भाई, ये तो सबके लिए है। दिल्ली इनको पीड़ा क्यों हो रही है?
कहा यह जा रहा है, सुझाव ये दिया जा रहा है, जो एक टाइम पर आपकी जनसंख्या ताकत थी वो आज परेशानी क्यों बन गई है?
क्यों पीड़ा इनको हो रही है?
क्योंकि आर्थिक आपत्ति आ गई है आपके सर पर। तो इसको लेकर भी कहीं ना कहीं एक देश एक कानून लाने की जरूरत है। राज्यों को बांटिए मत जनसंख्या के नाम पे कि जो राज्य जैसा चाहेगा उस अनुसार जनसंख्या रख लेगा।
नहीं तो 10 साल तक मनमोहन सिंह जी रहे, मनमोहन सिंह जी को किसी ने सलाह क्यों नहीं दी 10 साल तक कि आप जनसंख्या नियंत्रण कानून लाइए?
केंद्र सरकार है आपकी, केंद्र में सरकार है आपकी, आपको जरूरत नहीं लग रही है जो आप बातें कह रहे हैं कि इस
मनमोहन सिंह जी कहाँ चले गए थे 10 साल तक?
सर मनमोहन सिंह जी
वक्त जरूरी है।
10 साल तक कहाँ चले गए थे मनमोहन सिंह जी?
जब तक थे तब तक इस देश की स्थिति इतनी अच्छी थी, जीडीपी इतनी अच्छी थी कि आप जैसे लोगों की पूजा विदेश में की जाती थी।
तब जनसंख्या वृद्धि नहीं हो रही थी। अब एक अच्छा कानून आ रहा है, प्रदेश में नहीं आना चाहिए, देश में आना चाहिए, एकदम से कैसे आ गया,
आज तो आप विदेश में भी दुत्कारे जाते हो।
गीता जी और केसी जैन जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ प्राइम डिबेट का हिस्सा बनने के लिए।
बच्चे पैदा हो जाएंगे।
तो लगातार जनसंख्या नियंत्रण कानून पर एक बार फिर राजनीति शुरू हो गई है। वहीं धर्म के नाम पर भी इस कानून को बांटते हुए किस तरह से आपने भी सुना कि लगातार धर्म के नाम पर बांट दिया जाता है, वही जरूरी हो जाता है। हालांकि मैं भी ये कहूंगी जनसंख्या नियंत्रण कानून बेहद जरूरी है, लेकिन एक राष्ट्र एक कानून क्यों नहीं बना दिया जाता है? क्यों राज्यों को इस कानून के नाम पर बांट दिया जाता है? एक देश एक कानून बनना बेहद जरूरी है और इनको कानूनों के प्रावधानों में लाना चाहिए क्या नहीं, ये भी जरूरी होगा। देखना अहम होगा कि जनता के सुझाव के बाद इस कानून को कब लागू किया जाता है और क्या इसमें नए नियम लागू होते हैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए मेरे साथ और जी हाँ, देखते रहिए प्राइम डिबेट।